एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है आशीष चौरसिया और आप देख रहे हैं Education for you. आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो शिक्षा मनोवैज्ञानिक और बाल विकास के बारे में है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि इससे एक या दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट मिलने वाले हैं, पर शर्त यह है कि इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा शुरू से लास्ट तक। तो हमेशा की तरह मैं बोलना चाहूँगा कि मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपनी फ्रेंड की मदद करें। सब्सक्राइब करें ना करें, पर ये वीडियो को दूसरे के साथ शेयर करें ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। हमारी ज़रूरतें नहीं है पर हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद करना है, ये हमारा उद्देश्य है। तो बिना टाइम वेस्ट किए मैं स्टार्ट करना चाहूँगा। विकास का अभिलक्षण। देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि विकास होता क्या है, जो डेवलपमेंट है वो क्या होता है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, इसकी विशेषताएं क्या होती है। तो ये आज हम जानेंगे। और ये भी हम जानेंगे कि जैसे कि युवा अवस्था कब होती है, बाल अवस्था क्या होती है, प्रौढ़ अवस्था क्या होती है, और वो इन अवस्थाओं के दौरान कितनी चीज़ें सीख पाता है, क्या वह बोलना सीख पाता है, पढ़ना कब सीख पाता है। तो इन सभी क्वेश्चनों के आंसर जानने के लिए इस पूरे वीडियो को आप देखते रहिए, आपको सारे क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। तो विकास क्या होता है मैं वो बताना चाहूँगा पहले आपको। विकास एक जीवन पर्यंत प्रक्रिया है। देखिए क्या होता है, गर्भधारण से लेकर ये मृत्यु तक चलती है। जब से गर्भधारण हुआ है, गर्भ में ही बच्चा बना हुआ है, और जब तक उसकी मौत ना हो जाए व्यक्ति की, जब तक विकास चलते रहता है। तो ये गर्भ से लेकर जीवन भर चलने वाली एक प्रक्रिया है जिसे हम विकास के नाम से जानते हैं। दूसरा पॉइंट डिस्कस करते हैं हम, विकास जो परिवर्तन होता है जो क्या होता है, एक नियमित रूप से होता है। ऐसा कहते हैं, ऐसे क्वेश्चन भी आ चुके हैं, हंड्रेड एंड वन परसेंट पहले भी आ चुका है और अभी भी आ सकता है कि विकास किस तरह होता है। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने बॉक्स किया हुआ वहाँ समान से विशिष्ट की तरफ होता है। किसकी तरफ होता है? समान से विशिष्ट की तरफ। और, और हम देखें तो ये किससे होता है, सरल से जटिल के ऊपर होता है। यहाँ पे आपके कुछ एमसीक्यूज तैयार हो जाते हैं कि विकास किस तरह होता है, समान से विशिष्ट की ओर होता है या सरल से जटिल की ओर होता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वो एक पैटर्न का अनुसरण करने के दौरान होता है। विकास की प्रक्रिया जो है सतत होते रहती है और ये कुछ परिवर्तन बहुत ही तेज़ी से हो जाते हैं और कुछ परिवर्तन जो होते हैं स्लो रेट से होते हैं। तो कुछ परिवर्तन दिखाई देते हैं, कुछ परिवर्तन दिखाई नहीं देते हैं। देखिए अभी एक और हम इसमें टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं कि जो वृद्धि और विकास है वो दोनों एक समान नहीं होते हैं। ठीक है, वृद्धि और विकास में बहुत बड़ा अंतर है जो जस्ट अभी हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। तो विकास का जो पैटर्न है प्राय ये क्या होता है, इसमें सपाटता पाई जाती है, देखने को मिलती है, जिसमें एक अवधि में का भी संकेत मिलता है और जिसके दौरान कोई सुस्पष्ट सुधार देखने में नहीं आते हैं, ऐसा भी होता है। विकासात्मक परिवर्तन जो होते हैं मात्रात्मक मात्रात्मक होते हैं, जैसे आयु के बढ़ने के साथ साथ कद का बढ़ना, गुणात्मक जैसे कि नैतिक मूल्यों का निर्माण करना।
विकासात्मक जो परिवर्तन है ये स्थिर होते हैं, पर अगर हम बोल दें कि मौसम जो है या थकान है या अनाकस्मिक कारण जो भी हो सकते हैं, ये स्थायी परिवर्तन को हम विकास की श्रेणी पे मनोवैज्ञानिकों ने नहीं रखा हुआ है। देखिए ये जो भी वीडियोस होता है आपको बहुत स्टडी के बाद बताया जाता है और ये अलग-अलग सोर्स से स्टडी की जाती है। इसके लिए ये कोई जनरली हमारा ज्ञान नहीं होता है, हम दूसरे मनोवैज्ञानिक ने जो कहा वो हम बताते हैं, तो ये किसी भी प्रकार का मतलब इसमें त्रुटि होने की कोई संभावना ही नहीं है। विकासात्मक परिवर्तन जो होते हैं वो क्या होते हैं, बहुआयामी और परस्पर संबंध रखने वाले होते हैं और अनेक क्षेत्रों में भी ये एक साथ भी हो सकते हैं। देखिए बड़ा क्वेश्चन हमारा कि जो वृद्धि और विकास में अंतर क्या है, बहुत ध्यान से समझेंगे आप इसे। तो देखो वृद्धि शब्द का प्रयोग जो होता है ये परिणात्मक परिवर्तन, जैसे बच्चे के बड़े होने के साथ साथ उसके आकार, लंबाई, ऊंचाई इत्यादि में परिवर्तन होने को हम वृद्धि के नाम से जानते हैं। पर हम विकास देखें तो विकास शब्द का प्रयोग भी परिणात्मक परिवर्तनों के लिए ही होता है, बट जरूरी नहीं है कि उसकी लंबाई में वृद्धि हो, उसकी कार्य कुशलता, उसकी कार्य क्षमता, उसके व्यवहार इत्यादि में सुधार आना या परिवर्तन आने को हम विकास कहते हैं। मान लेते हैं कि एक जो बच्चा है उसकी आयु जो है मान लो वो 18 वर्ष का हो चुका है, पर उसमें उसका जो माइंड है, उसकी जो मानसिकता है वो बहुत ही 5 साल के बच्चे से भी कम है, तो उसका विकास नहीं हुआ है पर उसकी वृद्धि हो गई है। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि वो पूरे तरीके से परिपाक हो चुका है, उसका विकास, वृद्धि पूरी तरीके से हो चुकी है, पर उसका अभी तक विकास नहीं हुआ है, उसकी कार्य क्षमता नहीं आई है, उसके अंदर माइंड नहीं आया, उसके अंदर दिमाग नहीं आया, तो उसका विकास नहीं हुआ है। बुद्धि विकास की एक प्रक्रिया का एक चरण है, पर हम वृद्धि जो है उसको हम विकास का ही एक चरण है, मतलब हम कह सकते हैं कि विकास का फैक्टर वृद्धि के अंतर्गत आता है, पर वृद्धि विकास के अंतर्गत नहीं आती है। ठीक है, ये विकास जो है अपने आप में ही बहुत ज़्यादा व्यापक है। ठीक है, इसका वृद्धि जैसे वृद्धि तो इसका एकमात्र एक भाग है। वृद्धि की जो प्रक्रिया है ये आजीवन नहीं चलती है, बालक परिपाक होने के बाद क्या होती है, रुक जाती है, पर विकास की जो प्रक्रिया है सतत चलते रहती है और ये जीवन भर चलती रहती है, इवन मरने तक चलती है, मरने समाप्त होती है। बालक की शारीरिक वृद्धि हो रही है, इसका अर्थ ये नहीं है कि उसका विकास हो रहा है, पर बालक का विकास हो रहा है, विकास के लिए उसकी बुद्धि आवश्यक नहीं है, सॉरी उसकी वृद्धि आवश्यक नहीं है कि उसकी वृद्धि होगी तो ही विकास होगा, बिना वृद्धि के भी विकास हो सकता है। अब देखिए भारतीय जो ऋषि थे उनका मानना था कि उन्हें अवस्थाओं को 7 कालों में विभक्त किया है। कितने में किया है? 7 में किया है। अब देखिए इसके ऊपर अफवाह है अलग-अलग बुकों में, पर हमने ये स्टडी के बाद बताया। अब इसका मतलब ये नहीं कि आप कमेंट करने लग जाए कि इसमें किसी प्रकार की त्रुटि बिल्कुल नहीं है, आप निश्चिंत होकर इसे याद करें।
गर्भावस्था या जो जन्म तक, देखो गर्भावस्था से लेकर जन्म तक का समय पहली अवस्था में रखा गया था। दूसरा जो था ये इन्फेंसी का समय था, जन्म से पाँच वर्ष तक का। बाल अवस्था जो मानी जाती है वो पाँच वर्ष से बारह वर्ष तक मानी गई थी, पर किसके अनुसार? भारतीय ऋषि या जो मनीषी इनके अनुसार, है ना। अभी आप पूरा समझेंगे इसको। किशोर अवस्था बारह वर्ष से अठारह वर्ष तक, युवावस्था अठारह वर्ष से पच्चीस वर्ष तक मानी गई थी और प्रौढ़ अवस्था जो थी पच्चीस वर्ष से पचपन वर्ष तक की आयु में, और वृद्ध वृद्धावस्था जो थी ये पचपन वर्ष से मृत्यु तक मानी गई थी। Is it clear? अब किसी भी प्रकार का डाउट हो आपको तो कमेंट में लिखने में बिल्कुल ना भूलें आप, और बिना विदाउट हेजिटेशन के लिखें, और किस तरह का आपको वीडियो चाहिए ये भी लिखें, और मेरे वीडियो आपको किस तरह लगते हैं ये भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे मेरे को नया नया प्रकार का मोटिवेशन मिले और मैं अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए ला सकूँ। इस समय अधिकतर जो विद्वान होते हैं ये मानव विकास का अध्ययन निम्नलिखित अवस्थाओं के अंतर्गत आता है। जैसे हम देखिए, अब देखिए जो वो था भारतीय ऋषियों के अनुसार, अब ये जो तो है विद्वान जो होते हैं, अधिकतर जो विद्वान थे, जो मनोवैज्ञानिक थे, उनके अनुसार जो इन्फेंसी की अवस्था होती है जन्म से छः वर्ष तक थी, उनने क्या कहा था पाँच वर्ष तक होगी, इनने क्या कहा छः वर्ष तक होगी। बाल अवस्था छः वर्ष से बारह वर्ष तक होगी, ठीक है। किशोर अवस्था जो थी बारह वर्ष से अठारह वर्ष तक ही होगी, और जो वयस्क अवस्था है ये अठारह वर्ष से मृत्यु तक होगी। पर शिक्षा की दृष्टि से हम देखें तो प्रथम जो तीन अवस्थाएं यही महत्वपूर्ण है, इसलिए हम शिक्षा मनोवैज्ञानिक की इन्हीं तीन अवस्थाओं में होने वाले मानव विकास का अध्ययन करते हैं, और बाकी की जो भी अवस्थाएं हैं इसको हम कर देते हैं इग्नोर, because क्योंकि ये उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रखती है अपने आप में। थोड़ा सा एक टॉपिक डिस्कस करना चाहूँगा आपके साथ, अधिगम क्या है। अधिगम मीन्स लर्निंग, ठीक है। सीखना क्या होता है, देखिए यहाँ पे सीखने की जो भी प्रक्रिया है ये भी क्या होता है, जीवन भर चलते रहती है। आप जन्म से ही मृत्यु तक कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, कभी समाज से कुछ सीखते हैं, तो कभी किसी के अनुभव के आधार पर कुछ सीखते हैं, तो कभी खुद से कुछ सीखते हैं, कुछ अपनी गलतियों से आप सीखते हैं, तो कहीं ना कहीं हर पल अधिगम होते रहता है और ये रुकता नहीं है। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि रटकर, अगर आप रटते हो, विषय वस्तु को याद करना कहीं तक अधिगम की श्रेणी में अंतर्गत नहीं आता है। अगर आप स्टूडेंट हो और आप करते हो अपने सब्जेक्ट को याद कर लेते हो और एग्जामिनेशन में लिख देते हो, तो it is not a learning, ठीक है। ये अधिगम नहीं है फ्रेंड्स, ये अधिगम नहीं है। अधिगम का तात्पर्य होता है सीखना। अगर आपने एक maths का क्वेश्चन सीखा हुआ है और उसके दस क्वेश्चन आप कर सकते हो तो that is अधिगम, ठीक है, that is a learning. ये लर्निंग होती है। आप उस चीज़ को सीख गए हो तो आपको जब भी वो करने के लिए कहा गया तो वो होता है अधिगम। जिस तरह आप साइकिल चलाना सीख जाते हो, आपको कभी भी साइकिल चलाने के लिए बोला जाए तो आप साइकिल बड़ी ही आसानी से चला सकते हो, तो वो कहलाता है अधिगम।
अब हम देख लेते हैं जो इन्फेंसी की लर्निंग स्टेज है उसमें बच्चा क्या-क्या सीखता है। तो देखिए, जन्म से छः वर्ष तक की अवस्था में जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, इन्फेंसी की अवस्था कहते हैं। जन्म से तीन वर्ष तक बच्चे का शारीरिक मानसिक विकास जो होता है वो बहुत तेजी से होता है। इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि जन्म से तीन वर्ष तक जो बच्चों का शारीरिक और मानसिक विकास है वो कैसा होता है, तेजी से होता है। ये हमारा क्वेश्चन बन सकता है कि बच्चों का जो मानसिक और शारीरिक विकास है वो किस एज में होता है, तो उसका राइट आंसर होगा तीन वर्ष में, है ना। और जो इन्फेंसी में जो ये अवस्था है इसमें बच्चा क्या ज़्यादा सीखता है, तो देखो अनुकरण एवं दोहराने की प्रवृत्ति जो होती है बच्चों में बहुत तीव्र पाई जाती है, बच्चों में पाई जाती है प्रवृत्ति। इस काल में बच्चों का समाजीकरण होना प्रारंभ हो जाता है। इस काल में जिज्ञासा की तीव्र प्रवृत्ति भी बच्चों में पाई जाती है। मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से यह काल भाषा सीखने के लिए भी सर्वोत्तम है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से भाषा सीखना किस काल में सर्वाधिक अच्छा माना जाता है, तो वो काल है आपका इन्फेंसी यानी शेष अवस्था का काल होता है। ये काल शिक्षा की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण भी माना गया है। अगर शिक्षा की दृष्टि से देखा जाए तो ये काल कैसा है, अत्यंत ही महत्वपूर्ण माना गया है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस कर लेते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, जो चाइल्डहुड है, ठीक है, जिसे हम बाल अवस्था के नाम से जानते हैं। तो 6 से 12 वर्ष की अवस्था को बाल अवस्था के अंतर्गत रखा गया है। पहला क्वेश्चन तो ये बन जाता है आपका कि 6 से 12 वर्ष तक किस अवस्था में रखा गया है, तो ये है बाल अवस्था। बाल अवस्था के प्रथम चरण जो होते हैं 6 से 9 वर्ष तक बालकों की लंबाई, भार आदि दोनों बढ़ते हैं। इस काल में बच्चों का चिंतन, तर्क शक्ति का विकास होता है, वो सोचने लग जाता है, मुद्दों को पकड़ने लग जाता है, उन पर तर्क कर सकता है। इस काल के बाद बच्चे पढ़ाई में रुचि लेने लग जाते हैं और इसी में क्या होता है, बच्चे बहुत तीव्र गति से सीखते हैं और और बाल अवस्था में सीखने की गति जो होती है फिर वो मंद हो जाती है। किसकी तुलना में, जो पहली वाली अवस्था थी उसकी तुलना में। समझ में आया फ्रेंड्स? मनोवैज्ञानिक दृष्टि से यह अवस्था बच्चों की शिक्षा के लिए भी का प्रयोग करना चाहिए इस अवस्था में, ठीक है। हमारा एक आता है किशोर अवस्था, जो एडोलसेंस है, लर्निंग इन the stage. इसमें ये बारह वर्ष से अठारह वर्ष तक की अवस्था में किशोर अवस्था कहा जाता है। यह समय जब होता है जब व्यक्ति बाल अवस्था में परिपक्व और उन्मुख हो जाता है और इस अवस्था में किशोर की लंबाई, भार आदि में वृद्धि होती है और मांसपेशियों में वृद्धि होती है। बारह से चौदह वर्ष की आयु में के बीच लड़कों और लड़कियों की लंबाई में मांसपेशियों में तेजी से वृद्धि होती है। चौदह से अठारह वर्ष की आयु में बीच लड़कियों की अपेक्षा लड़कों की लंबाई की मांसपेशियों में तेजी से वृद्धि होती है। इस काल में प्रजनन अंग भी विकसित हो जाते हैं एवं उनकी काम काम की मूल प्रवृत्ति भी जाग जाती है। बच्चों में जो होता है वो काम की मूल प्रवृत्ति भी जाग जाती है। तो फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो कैसा लगा और इसमें किस तरह के वीडियोस आपको और भी चाहिए तो कमेंट करना ना भूलें। यहाँ पे आ रहा है डीजे, इसलिए मैं वीडियो को जल्दी से बंद करना चाहूँगा क्योंकि अगर डीजे का साउंड आ गया तो फिर नॉइज़ भी होगा और आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम भी होगी। तो मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ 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 कमेंट करें और मेरे चैनल का नाम ना भूलें, Education for you. और मेरा नाम है आशीष चौरसिया और इसी उम्मीद के साथ कि आपका जो भी एग्जामिनेशन है उसमें आपको ग्रैंड सक्सेस मिलेगी। मैं विदाई लेना चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।